यहाँ पर विकास की बहुत बड़ी कमी है। आप खुद चल के जिस रोड से आए हैं वो रोड आपने देखा होगा। इसलिए हमारा विकास का मुद्दा है, हमारी सरकार भी काम कर रही है और हम मटेरा को नंबर वन बहराइच पे करने की इच्छा रखते हैं कि सबसे विकसित क्षेत्र मटेरा हो जाए, ये हम सोच के चलते हैं।
नमस्कार, मैं हूं विद्या सागर, स्वागत है आप सभी का AIPPA में। AIPPA यानी all India progressive politics association. हमारा मकसद लगातार uttar pradesh के विधानसभा में हर विधानसभा क्षेत्र में जाकर लोगों के मिजाज को समझना है, लोगों की तकलीफों को समझना है, समस्याओं को समझना है। लेकिन इससे इतर जनप्रतिनिधि प्रत्याशी से भी बातचीत हम करते हैं ताकि वो किन किन मुद्दों को लेकर क्षेत्र में जा रहे हैं और जनता को आ, किस तरीके से रिझा रहे हैं, क्या रिस्पांस मिल रहा है तमाम मुद्दों को लेकर। इस वक्त हम बहराइच जिला के मटेरा विधानसभा क्षेत्र में हैं। वहाँ के जो बीजेपी के कैंडिडेट हैं वो अरुण वीर सिंह इस वक्त हमारे साथ हैं। हम उनसे जानेंगे कि आखिरकार जनता के बीच जब वो जा रहे हैं तो वो कौन-कौन से मुद्दे होंगे जो मटेरा विधानसभा में सबसे प्रमुख हैं और वो आ, उठा रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
मटेरा में लगभग तीस साल से यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी का कभी विधायक नहीं रहा। यहाँ पर विकास की बहुत बड़ी कमी है। आप खुद चल के जिस रोड से आए हैं वो रोड आपने देखा होगा। इसलिए हमारा विकास का मुद्दा है, हमारी सरकार भी काम कर रही है और हम मटेरा को नंबर वन बहराइच पे करने की इच्छा रखते हैं कि सबसे विकसित क्षेत्र मटेरा हो जाए, ये हम सोच के चलते हैं।
बिल्कुल, आ, जैसे कि हमने देखा है कई जगहों पर सड़कें टूटी हुई है, लोगों की तमाम तरह की समस्याएं हैं, बेरोज़गारी एक बहुत ही महत्वपूर्ण है। सरकार आपकी रही है, लोग ज़रूर आपसे ये प्रश्न करते होंगे, आप कैसे इसे सॉल्व करते हैं?
यहाँ से पिछली बार हम चुनाव लड़े थे, लगभग बारह सौ कुछ वोट से हार गए थे और जो यहाँ से विधायक था वो समाजवादी पार्टी का था और दस साल से वहाँ MLA है, कैबिनेट मिनिस्टर भी था, लेकिन उसने कोई काम नहीं किया और न पाँच साल में कभी आया। आप इन लोगों से पूछ लीजिए जितने लोग खड़े हैं कि न पाँच साल तक उनसे किसी से मोबाइल पे बात हुई है और न वो क्षेत्र में आए हैं, इसलिए अधूरा रह गया। अभी छः महीना पहले अध्यक्ष जिला पंचायत की कुर्सी हमारी अनुज बधू अध्यक्ष हुई है और उस पर हमने बयालीस करोड़ रुपया इस मटेरा क्षेत्र को विकास के लिए रोड और नाले पर दिया है।
जी, आ, आपने जैसे दो तीन बातें बहुत महत्वपूर्ण बताई विकास को लेकर। आप पिछले बार भी चुनाव लड़े थे, बहुत कम वोटों से आप हारे थे। निश्चित तौर पर जो जनता के बीच में एक आपकी लोकप्रियता है और इस, इस वक्त जो हम भीड़ देख रहे हैं, क्योंकि आप लगातार जनसंपर्क कर रहे हैं, सबसे जो महत्वपूर्ण ये है कि विधानसभा चुनाव को लेकर सारी पॉलिटिकल पार्टियां विकास की बातें करती है, लेकिन आखिर में पोलराइजेशन पर बातें आ जाती है। हम सिर्फ आपकी विधानसभा की बात नहीं कर रही हैं। क्या इस वक्त समाज को ज़रूरत है progressive politics की?
समाज सरकार का काम देखता है और हमारी सरकार ने काम किया है। जो भी सुविधा सरकार से मिलनी चाहिए वो सभी को मिला है, इसलिए यहाँ बदलाव का कोई चांस नहीं है। यहाँ जनता खुले दिल से भारतीय जनता पार्टी के साथ है, माननीय मोदी जी के साथ है, माननीय योगी जी के साथ है और मटेरा में जनता अरुणवीर सिंह के साथ है।
बिल्कुल। आखिरी सवाल, आखिरी सवाल, आ, जनता के बीच में लगातार आप हैं, आप जनप्रतिनिधि भी रहे हैं, पहले भी लगातार कनेक्ट रहे हैं सबके साथ। मटेरा विधानसभा सहित बहराइच की अगर बात कर लें, क्योंकि हम देख रहे हैं कि बहुत सारी ऐसे इलाके हैं, क्योंकि हम जब कवरेज के लिए दिल्ली से यहाँ पर आए हैं तो ऐसा लगता है कि यहाँ विकास नाम की कोई चीज़ नहीं है और लोग जैसे लगता है कि वो उन्हें आ, मतलब जागरूकता या फिर आप ये कह सकते हैं डेवलपमेंट को लेकर वो जानते भी नहीं हैं। हालांकि बातचीत जब हम करते हैं तो बहुत ही जागरूक लगते हैं, लेकिन चीज़ें वहाँ बहुत अधूरी है अभी। क्या लगता है आपको वो कौन सी प्राथमिकता होगी सबसे पहले मटेरा में जिस पर आपको काम करना है?
मटेरा में राशन हमारी सरकार दे रही है, किसान सम्मान निधि दे रही है हमारी सरकार, आवास दे रही है। अगर सबसे ज़्यादा कमी मटेरा में है तो वो सड़क का है, यहाँ पर रोड नहीं है। सबसे पहले प्राथमिकता के आधार पे जो हम कर पाएंगे, हमारा जिला पंचायत का बजट होता है लगभग सौ करोड़ का साल में, और जो हम सरकार से ला पाएंगे वो सबसे पहले हम रोड बनाने का काम करेंगे कि ये शहर से जुड़ जाएं और अच्छे से यहाँ पे व्यापार शुरू हो जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया। और एक जो हमारा आखिरी सवाल है वो ये कि AIPPA यानी हमने एक मुहिम छेड़ी है All India Progressive Politics Association के द्वारा। हमारी ये कोशिश है कि कैसे समाज में जाति और धर्म से ऊपर उठकर इंसानियत की राजनीति हो, लोगों में एक सामंजस्य बने और विकास की बातें हों। आपकी प्रतिक्रिया चाहिए।
मटेरा में कोई जो जात और धर्म का मामला नहीं है, यहाँ सब विकास से लोग जुड़े हैं, समझदार लोग हैं। तीस साल से ये इंतज़ार कर रहे हैं कोई काम करने वाला विधायक इनको मिले, और अब की ऊपर वाला चाहेगा तो इनको काम करने वाला विधायक मिलेगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ अरुण वीर सिंह जी, यहाँ के कैंडिडेट हैं, बीजेपी के प्रत्याशी हैं। आ, पिछले बार भी चुनाव लड़े थे, बहुत कम वोटों से हारे थे। आ, लगातार जनता के बीच कनेक्ट है, लेकिन 10 मार्च को ही पता चलेगा कि आखिरकार जनता किसके साथ है। हालांकि जन जिस तरीके से ये लगातार जनता के बीच जा रहे हैं, लोगों से डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं, लोगों का जो रिस्पांस है वो एक बहुत ही बेहतर है। लेकिन जनता मालिक है, लोकतंत्र है, चुनाव उन्हीं को करना है, यानी वोट उन्हीं को देना है और फिर उन्हीं को डिसाइड करना है। फिलहाल अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर आप इसे कमेंट्स करें, लाइक करें, शेयर करें और अपनी बातें, अपनी समस्याओं को लेकर, अपने मटेरा विधानसभा क्षेत्र को लेकर अगर आपके सम-, मन में कोई समस्याएं हों, कोई बातें हों, तो ज़रूर आप कमेंट्स बॉक्स में लिखें ताकि हम वहाँ तक पहुँच सकें। धन्यवाद।